Hello everyone, so guys word of the day का सीरीज है, देखते हैं आज का वर्ड कौन सा है। गाइस यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है hush hush. कैसे बोलेंगे? Hush hush. अब ये आजकल काफ़ी ये चला हुआ है hush hush, जो ये वर्ड है। Hush hush का मतलब होता है बहुत गोपनीय, यानी कि वेरी सीक्रेट। कोई चीज़ बहुत सीक्रेट है। मान लीजिए कि आप बीमार हैं, आपने अपनी बीमारी को सीक्रेट रखा है, आपका कोई लव अफेयर है, आपने उसको सीक्रेट रखा हुआ है, कोई भी ऐसी चीज़ है, किसी ने शादी की, शादी को सीक्रेट रखा हुआ है, तो कुछ ज़्यादा ही अगर आपने सीक्रेट रखा है, वो चीज़ hush hush है, ठीक है। Very secret, something that is hush hush is secret and not to be discussed with other people. इतना सीक्रेट है कि आप किसी के साथ आप उसे डिस्कस नहीं करते हैं, वो चीज़ क्या है, वो hush hush है। यानी कि सिनोनिम की बात करें तो आप उसे सीक्रेट कह सकते हैं, कॉन्फिडेंशियल कह सकते हैं। एग्जाम्पल्स देखते हैं guys. They were desperate to keep the marriage hush hush. अब यहाँ पर सेंटेंस है कि भैया वो लोग इतने उतावले हो रहे थे कि उस शादी को बिल्कुल hush hush रखना चाह रहे थे, यानी कि सीक्रेट रखना चाह रहे थे कि किसी को पता ना चले, चुपके चुपके शादी कर लो। तो wanted to keep the marriage hush hush, यानी कि secret. In the end he was forced to resign. Last में उसको फोर्स किया गया रिजाइन करने के लिए, but it was all very hush hush. लेकिन वो जो भी प्रोसेस था, जो रिजाइन हुआ, ये सब क्या था? Hush hush था, यानी कि सीक्रेट था, कॉन्फिडेंशियल था। She was able to somehow, she was able somehow to keep her illness hush hush. किसी भी तरीके से उसने अपनी बीमारी को hush hush रखा, यानी कि सीक्रेट रखा फ्रॉम ऑलमोस्ट एवरीवन। सबसे कम से कम उसने चीज को छुपा लिया, सीक्रेट रखा। तो ये hush hush है। ये इस वर्ड का इस्तेमाल एक न्यूज़पेपर में था, मैं आपको दिखाता हूं ताकि आपको समझ में आए कि होता है इसका इस्तेमाल। देखिए यहाँ आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है ना कि is Katrina Kaif now Katrina Kaif Kaushal after hush hush wedding with Vicky Kaushal on Friday. एक क्वेश्चन मार्क है, ऐसा डाउट है कि अच्छा कटरीना कैफ की शादी विकी कौशल से हो गई है और ये जो शादी है वो hush hush है, hush hush वेडिंग है, यानी कि सीक्रेट, गोपनीय सीक्रेट वेडिंग है। तो यहाँ भी देखिए कि hush hush का इस्तेमाल हुआ है। तो मैं इस तरीके से वो प्रूफ भी लाता हूँ आपको दिखाने के लिए, या कोई कॉन्वर्सेशन होता है या न्यूज़पेपर में जो इस्तेमाल हुआ है। हालांकि बॉलीवुड न्यूज़ में इस्तेमाल हुआ है तो आप स्पोकन इंग्लिश में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा कोई फॉर्मल नहीं है कि आपको बोलने में लगा कि मैं यूज़ करूँ ना करूँ, ये इनफॉर्मल है, आम बोलचाल में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Hush hush, hush hush marriage, illness was hush hush, ऐसे करके आप बोल सकते हैं गाइस। तो अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you.